हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपनी चैनल के ऊपर। भाई साहब, सबसे पहले ये होगा अपना BEE का फाइनल टचअप, जो 10 गारंटेड टॉपिक्स की लिस्ट आपको देने वाला हूं। किसी भी हाल में आज रात को वो 10 टॉपिक आपको एक दफा रिवाइज करने हैं। एक फाइनल टचअप उसको किसी भी हाल में आपको देना ही देना है। उसको याद कैसे रखते हैं, क्या-क्या फॉर्मूलेज है, सब बताने वाला हूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आपकी मोहब्बत वाली लाइक, प्यारी प्यारी शेयर और खतरनाक वाली सब्सक्राइब के साथ। उसके साथ साथ व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम हैंडल पे भी ये सारी लिस्ट हम डाल रहे होंगे इस सेशन के बाद। तो फटाफट जुड़ जाइए और कनेक्ट हो जाइए, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए फटाफट से। We all are waiting for them, we all are waiting for them absolutely. बहुत सारे लोग मैसेज कर रहे थे कि सर आज आप लाइव क्यों नहीं आए, लाइव क्यों नहीं आए, तो तबीयत थोड़ी नासाज थी, उसके कारण नहीं आ पाए। बट आज फाइनल टचअप के लिए तो ज़रूर आपके साथ हम मिल रहे होंगे। तो चलिए कौन कौन से टॉपिक है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। यहाँ पे चेक करते हैं गारंटेड टॉपिक्स। हाँ, गारंटेड टॉपिक्स याद रखना, ये टॉपिक्स आपको किसी भी हाल में करने हैं। चलिए फटाफट से लिस्ट बता देते हैं कौन से कौन से है वो टॉपिक्स। ये लिस्ट ऑलरेडी हमने हमारे पेड बच्चों को दे दिया है, जो हमारी फाड़ू बैच के अंदर ऑलरेडी एनरोल्ड है, उनको ये लिस्ट ऑलरेडी पहुंच चुका है। तो बाकी जो नए बच्चे हैं उनके लिए ये लिस्ट वापस से आपके सामने। चलिए, तो guaranteed topics obviously BEE MUMBAI UNIVERSITY वालों के लिए होगा। आ, आ गया, आ गया, देखो देखो देखो, सीन हो गया। चलिए, तो क्या क्या है गारंटेड टॉपिक्स, थोड़ा इसको जूम कर लेते हैं, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। परफेक्ट। पहला, ये पक्का करके जाओ, है ना, इसका हेडिंग ही ये रखा है हमने कि ये पक्का करके जाओ। ओके, तो चलिए सीन क्या है चेक करते हैं, चेक करते हैं। सबसे पहला टॉपिक है हमारा, सबसे पहला टॉपिक है हमारा हाँ आरएल सर्किट। फटाफट से इसको गो थ्रू करते हैं। चलिए, आरएल सर्किट, आरएल सर्किट का मतलब होता है चोक कॉइल। चोक कॉइल याद रखो, ऐसी हमारी कॉइल, ऐसा हमारा रजिस्टर है ना। चोक कॉइल सीरीज में कनेक्शन रहेगा, उसको हम कहेंगे चोक कॉइल वाले सवाल। ये किसी भी हाल में आपको करके जाने हैं। इसके फॉर्मूलेस क्या क्या है सब बताने वाला हूँ, चिंता मत करिए। चलिए जाते हैं हमारे फॉर्मूलेस की तरफ। पहला guaranteed topic formula RL circuit है ना, आरएल सर्किट के लिए आरएल सर्किट। फटाफट से आप भी अपनी सामने पूरी नोटबुक वगैरह लेके बैठना, तब जाके मजा आएगा। पहला फॉर्मूला इसमें बनता है इंपिडेंस का। इंपिडेंस दो तीन प्रकार के इंपिडेंस होते हैं, मैं डायग्राम आपको बताना चाहता हूं। पहले होगा अपना इंटरनल रेजिस्टर, फिर होगी अपनी कॉइल, और फिर बाजू में अगर आपको कोई एक्सटर्नल रेजिस्टेंस बोला है तो क्वेश्चन में ध्यान से पढ़ने का, दे क्लियरली मेंशन कि एक्सटर्नल रेजिस्टर कोई कनेक्ट किया है या नहीं किया है। नहीं किया है तो करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपना ऐसा डिप्पी दिखाने का जिसको हम लोग बोलते हैं चोक कॉइल, है ना, चोक कॉइल, जिसको एक और नाम से जानते हैं सीरीज आरएल। ये मेरे ख्याल से ऑलमोस्ट लोगों को पता है, series RL, right, series RL, right. क्या होता है देखिए, सीरीज आरएल वाला, तो यहाँ पे क्या होगा, ऑब्वियसली ये आर होगा हमारा, स्मॉल are कह लेते हैं इसको, जो बाहर है उसको कैपिटल आर कहते हैं, that is external resistor. इसको हम लोग बोलते हैं एक्सएल। यहाँ पे होगा टोटल वोल्टेज, है ना, total voltage applied to the circuit. यहाँ पे होगा voltage to the coil, V coil जिसको हम कहते हैं V coil and V R, मतलब voltage across that external resistors. इतना सब कुछ दिया जाता है। करंट दिया है तो बेहतर बात है, नहीं तो करंट आप बिंदास कैलकुलेट कर सकते हो। फॉर्मूले क्या क्या यूज होने वाले हैं इसके अंदर, थोड़ी स्पीड बढ़ा देते हैं, फटाफट फटाफट करेंगे, 15 से 20 मिनट में सारे टॉपिक्स आपको एक्सप्लेन कर देते हैं। सबसे पहली चीज होती है अपना impedance. Impedance Z is equal to V upon I. देखो यूजुअली ओम्स लॉ में क्या होता है, V is equal to I R होता है, है ना, I R होता है। ये आर कब होता है, जब रेजिस्टर इंडिविजुअल एक्ट होता है तभी। अब हमारी इस एसी सर्किट में हमारा इंपिडेंस मतलब इंडक्टेंस भी आता है, कैपेसिटर भी आता है ना, इंडक्टर आता है, कैपेसिटर आता है, उसके साथ रेजिस्टर आता है। तो इंडक्टर का खुद का एक रेजिस्टेंस होगा, कैपेसिटर का खुद का होगा, इन सबका मिला के जो रेजिस्टर होता है उसको बोलते हैं इंपिडेंस। उसको क्या बोलते हैं, इंपिडेंस बोलते हैं। ठीक है, तो ये इंपिडेंस अलग-अलग तरीके से कैलकुलेट किया जाता है। तो पहला तो Z total, तो पूरे सर्किट का इंपिडेंस आप कैलकुलेट कर सकते हो। फिर Z coil कर सकते हो, that is V coil upon I. I वैसे ही रहेगा, क्यों? क्योंकि सारे लोग कनेक्टेड किसके साथ है, सीरीज में है, तो एक ही करंट फ्लो होएगा, करंट स्प्लिट कहीं पे भी नहीं होने वाला है। एब्सोल्युटली कोई दिक्कत कोई परेशानी, बिल्कुल ये सबको आना चाहिए। उसके साथ साथ मेरा Z है ना, दो तरीके में डिवाइड किया जाता है, दो तरीके में। पहला होता है R plus J XL, है ना, R plus J XL, इसको हम लोग बोलते हैं रेक्टेंगुलर फॉर्म। रेक्टेंगुलर फॉर्म है ना, कैल्सी लेके बैठना, कन्वर्जन सबको आना चाहिए। अभी भी कंफ्यूजन है, आज रात ही उसको बिल्कुल क्लियर कर लीजिए। दूसरा फॉर्म होता है Z, Z बार, है ना, Z bar that is nothing but Z at an angle of phi, Z at an angle of phi. तो इस तरीके से भी इसको कैलकुलेट कर सकते हो, तो इसको बोलते हैं पोलार फॉर्म। देखो फाई मिल गया ना, फाई मिल गया तो आप एक और अंदाज में इसको कर सकते हो। फाई मतलब पावर फैक्टर दे देता है आपको, that is cos phi, cos phi, समझ रहे हो, कोई दिक्कत कोई परेशानी। यस एवरीबॉडी, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है बिल्कुल।
चलिए चलिए चलिए, ओके आगे बढ़ते। Unknown gamer ji please BEE के बारे में ही बात करिए, बाकी आईफोन वाईफोन आईपैड के बारे में बाद में बात करेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए, तो ये पावर फैक्टर मुझे देगा कॉस फाइव से, ठीक है। चलिए बढ़ते आगे, बढ़ते आगे। अब ये क्या होने वाला है, ये इंडक्टर के हिसाब से हमारा चोक कॉइल बनता है, तो ये लैगिंग होने वाला है, पावर फैक्टर लैगिंग होने वाला है, ठीक है। अब नेक्स्ट, Z को एक और तरीके से बताया जाता है, Z को एक और तरीके से बताया जाता है, that is mod Z, है ना, मॉड Z। सिर्फ कॉइल के, अगर कॉइल के लिए मैं निकाल रहा हूँ, है ना, मैं दिखाना चाहता हूँ आपको, कॉइल के लिए अगर मैं निकाल रहा हूँ तो ये मॉड Z कैसे दिखाई पड़ेगा, देखो under root of R square plus XL square. लेकिन वही मॉड Z अगर आप टोटल के लिए निकाल रहे हो, टोटल सर्किट के लिए, तो वो होना चाहिए, देखो दो आर है, दो रजिस्टर है, that is R plus R the whole square plus XL का स्क्वायर। तो इतने फॉर्मूले छोड़ के और कोई भी फॉर्मूले इसके अंदर है नहीं। कंफर्म क्वेश्चन है छह से आठ मार्क के लिए, छह से आठ मार्क लिख लेना, गारंटेड टॉपिक लिख लेना, छह से आठ मार्क का ये कंफर्म क्वेश्चन है जनाब। ओके, अब देखो इसमें और क्या क्या होता है। पावर होती है, तीन प्रकार की पावर होती है, एक होती है एक्टिव, दूसरी होती है रिएक्टिव, तीसरी होती है अपीरेंट। एक्टिव पावर कैसे होता है, P is equal to, सबको पता है यार, सबको पता है, है ना, वी आई कॉस फाई, है ना, जिसको हम लोग बोलते हैं वी आई कॉस फाई बोल सकते हो आप, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, उसके साथ साथ रिएक्टिव पावर होती है, अपीरेंट पावर होती है, जहाँ पे कॉस था वहां पे सिर्फ साइन आएगा, अपीरेंट के लिए कोई भी नहीं आएगा, सिर्फ वी आई आएगा, ठीक है। उसको आई स्क्वायर are से भी आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो ये कुछ बेसिक फॉर्मूलेज है जो आपको पढ़ना बहुत जरूरी है। तो this was the first question मेरे साइड से, चोक कॉइल। इसको एक और अंदाज में कर सकते हैं, ये जैसे आर एल है ना, तो आर सी भी आता है, आर सी भी आता है। आर सी मतलब क्या भाई साहब, सब कुछ सेम होगा, है ना। अच्छा कोई बोलेगा सर एल दिया है तो एक्सएल कैसे निकालने का, सबको पता है यार, एल दिया है तो एक्सएल कैसे निकालने का, XL is equal to two pi F L, XL is equal to two pi F L, ये सबको पता है, है ना। तो पहचानना कैसे कि मेरे क्वेश्चन में एल दिया है या एक्सएल दिया है। देखो जो एक्सएल होगा, एक्ससी होगा, मैं यहाँ पे यूनिट लिखना चाहता हूँ उसके, एक्सएल हो उसका यूनिट होगा ओम, एक्ससी हो उसका यूनिट होगा ओम, वापस से ओम। लेकिन इंडक्टर रहेगा तो उसका यूनिट हेनरी होता है, हेनरी होता है, एंड कैपेसिटर होगा तो उसका यूनिट फैरेड होता है। फिर माइक्रो फैरेड, नैनो फैरेड जो भी है उस हिसाब से आपको टेन रेज टू का पावर कंसीडर करना पड़ेगा, ठीक है, एब्सोल्युटली। चलिए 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 आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। आ कोई दिक्कत कोई परेशानी यहां तक, कोई दिक्कत कोई परेशानी, बिल्कुल। आरएल सर्किट मुझे समझ चुका है, this was a guaranteed topic, बिल्कुल इसको कुछ भी हाल में करना है, करना है, करना ही है, ठीक है। बढ़ते आगे, बढ़ते आगे, एक और गारंटेड टॉपिक के सामने, चलिए एक और गारंटेड टॉपिक आपके सामने यार, चलो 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 फटाफट से। नेक्स्ट है सीरीज रेजोनेंस। भाई साहब सीरीज रेजोनेंस बहुत इंपॉर्टेंट मतलब सीन है यहाँ पे, सीरीज रेजोनेंस वाला।
काफी हद तक इंपॉर्टेंट है, किसी भी हाल में आपको इसको करना है। फॉर्मूला है बस, उसको सब्सटीट्यूट करना है। कौन से कौन से फॉर्मूले आपको सीरीज रेजोनेंस के अंदर करने पड़ेंगे, चलो वो भी बता देता हूँ, वो भी बता देता हूँ, है ना। यहाँ पे लिख देते हैं सीरीज रेजोनेंस। चलिए भाई साहब, series resonance, series resonance check करिए, किसी भी हाल में ये सारी फॉर्मूलेस को आपको करना है। सीरीज रेजोनेंस, आपको अगर इसका फॉर्मूला लिस्ट चाहिए तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ जाना, सेशन खत्म होते ही हम उसको पोस्ट कर देंगे, है ना। चलिए, कोई दिक्कत कोई परेशानी? यस एवरीबॉडी, सीरीज रेजोनेंस मेरे ख्याल से इसमें ना आपको पहला तो लगता है quality factor, quality factor, quality factor जिसको हम लोग क्यू बोलते हैं, क्यू, ये वाला फॉर्मूला आपको करना है। सेकंड होता है resonant frequency, resonant frequency, resonant frequency, ये किसी भी हाल में आपको करना है, ठीक है, जिसको हम लोग एफ जीरो कहते हैं, एफ जीरो। फिर मिनिमम बैंड, मैक्सिमम बैंड आपको करना है, minimum band, minimum bandwidth, maximum bandwidth, है ना, वो वाला चीज़ आपको करना है। तो मिनिमम वाला होता है आपका एफ जीरो और मैक्सिमम वाला होता है आपका एफ वन, ठीक है। तो इस हिसाब से आप इसको कैलकुलेट कर लो फटाफट से, फटाफट से, जल्दी जल्दी जल्दी। Everybody, any doubt any confusion? नहीं, ठीक है। तो ये वाला टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको रिवाइज कर लो, कुछ भी नहीं है इसमें, मतलब ज़्यादा रॉकेट साइंस वाला कुछ काम ही नहीं है इसमें, ठीक है। जाते हमारे तीसरे, तीसरे चीज़ की तरफ, जिसको हम लोग कहते हैं नोडल एनालिसिस और उसके बाद मेश एनालिसिस। भाई साहब कंफर्म क्वेश्चन है ये, नोडल और मेश वाली कहानी बिल्कुल कंफर्म है, बिल्कुल कंफर्म है, है ना। चलिए सारा चीज आपके सामने खेल खत्म कर देता हूं इसका। चलो, पहला तो होता है mesh analysis, mesh analysis, analysis. दूसरा होता है थेवेनिन्स, थेवेनिन्स। तीसरा होता है Norton, Norton's, and last one होता है मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम। याद करोगे इस टेबल को, हाँ इस टेबल को कल जरूर याद करोगे यार आप लोग, देख लेना, देख लेना, है ना। चार कॉलम बनाना चाहता हूं मैं यहाँ पे, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप सारी हरकतें बता देना चाहता हूँ, because scene क्या है ना, सब में कहानी एक ही होती है, कहानी बिल्कुल एक ही है, बस लास्ट वाला फॉर्मूला चेंज होता है, उसके कारण जो फाइंड आउट करने वाली चीज़ है वो भी चेंज होती रहती है, ठीक है। और नॉर्टन नोडल वाला सीन इसके बाद बताता हूँ, क्योंकि that is the only analysis जिसमें हम लोग बिल्कुल भी क्या यूज करते हैं, केसीएल यूज करते हैं, इन सब में केवीएल यूज करते हैं, ठीक है। तो पहले बात होता है यहाँ पे current should be clockwise, current clockwise, बिल्कुल सारे सेशंस देख लेना, नीचे प्लेलिस्ट सेक्शन में, मतलब स-, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी प्लेलिस्ट की लिंक डाली हुई है, जरूर जाके देखिए, ठीक है। Next, current should be clockwise. दूसरा चीज होता है यहाँ पे कि यार same component different terminal, same component Different terminal, different terminal, okay, different terminal, ये चीज होती है। तीसरा चीज होता है कि भाई साहब rise in potential, fall in potential, ये वाला चीज चेक करने का है ना, ये वाला चीज चेक करने का। अगर करंट ऐसे जा रहा है या फिर ऐसे जा रहा है, तो ऐसे जा रहा है तो देखो पॉजिटिव टू नेगेटिव जा रहा है तो that is fall in potential, तो नेगेटिव लेने का, और ये राइज इन पोटेंशियल है तो पॉजिटिव लेने का, है ना, पॉजिटिव लेने का। And last but not the least कि मेरा करंट रजिस्टर के कौन से मतलब पोल से बाहर जा रहा है, नेगेटिव से बाहर जा रहा है तो नेगेटिव लेने का, पॉजिटिव से जा रहा है तो पॉजिटिव लेने का, ठीक है। So that was a mesh analysis. इसके ऊपर सवाल हमने कई सारे सॉल्व किए हुए हैं, प्लेलिस्ट सेक्शन नीचे है, ONE SHOT REVISION में भी हमने इसका सवाल ले लिया है। और सवाल अगर आप एक्सपेक्ट करना चाहते हो तो आज रात को 9 बजे से रात को 12 बजे तक हमारे BEE की कोर्स की प्राइस जो है वो स्लैश होने वाली है, सिर्फ 99 रुपीज में मिलेगी आपको, सिर्फ 99 रुपीज में। अभी जाके, अभी जाके जैसे ये सेशन खत्म होगा ना, अभी जाके ले लेना। बहुत सारे वीडियोस है वहां पे, बहुत सारी कॉन्सेप्ट्स है, बहुत सारे थियरी नोट्स भी है, आप नोट्स भी रेफर कर लोगे, बाप बन जाओगे, ठीक है। थेवेनिन्स, थेवेनिन्स का सीन क्या होता है, देखो बहुत सिंपल है। आपका जो लोड रेजिस्टेंस होता है, लोड रेजिस्टेंस को ओपन सर्किटेड करने का, ओपन सर्किटेड, ओपन सर्किटेड, ठीक है, ओपन सर्किटेड करने का, ठीक है। नेक्स्ट वन, ओपन सर्किटेड करने का, नेक्स्ट वन। उसके बाद जो वीटीएच आएगा, है ना, तो बाकी लूप्स के लिए केवीएल, केवीएल लगाओ, KVL to other loops, other loops, then equation for VTH, then equation for VTH, VTH का इक्वेशन लिखने का, फिर वहां से वीटीएच की वैल्यू आएगी, ठीक है। थर्ड स्टेप में क्या करने का, सीओवीएस करने का, सीओवीएस याद रखना मेरा डायलॉग, सीओवीएस, सीओवीएस मतलब क्या, करंट सोर्स को ओपन सर्किटेड, वोल्टेज सोर्स को short circuited, come on, current source को ओपन सर्किटेड, वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट सर्किटेड। ये किस लिए करना होता है, सिर्फ रजिस्टर के लिए करना होता है, जहां से आपको आरटीएच मिलेगा, आरटीएच जिसको हम लोग आर इक्विवेलेंट भी कहते हैं, आर इक्विवेलेंट भी कहते हैं। और last but not the least उसका formula I L is equal to V T H upon R T H plus R L. Sir ये फॉर्मूला आप याद कैसे रखते हो, बहुत सिंपल है। आई मतलब क्या होता है, we upon are होता है, मैं वही किया यार, थेवेनिन, वी मतलब थेवेनिन्स का voltage that is V T H, और नीचे डिनोमिनेटर में आर है, तो कितने प्रकार के आर है, एक लोड रेजिस्टेंस है और एक थेवेनिन्स वाला रेजिस्टर है, इसके कारण वो फॉर्मूला बन चुका है, that is I L is equal to V T H upon R T H plus R L. Great great. Next, next Norton's वाला सीन बताता हूं। नॉर्टन्स देखो, थेवेनिन एंड नॉर्टन ये बिल्कुल सगे भाई बहन है, सगे भाई बहन है। The only change, the only change जो हमारा वीटीएच के लिए लोड रेजिस्टेंस को ओपन करते थे ना, वो कुछ नहीं करना है, लोड रेजिस्टेंस को शॉर्ट कर देना है। क्यों शॉर्ट करने का मैं बताता हूँ, क्यों शॉर्ट करने का, क्योंकि नॉर्टन में, थेवेनिन में हम वोल्टेज निकालते थे ना, नॉर्टन में वोल्टेज नहीं निकालते, नॉर्टन में करंट निकालते, जिसको हम लोग बोलते हैं I S C. I S C का मतलब होता है करंट, एस सी मतलब शॉर्ट सर्किटेड, ठीक है। तो लोड रेजिस्टेंस को आप करोगे शॉर्ट, शॉर्ट सर्किटेड, ठीक है, और यहाँ पे लगाओगे केवीएल, केवीएल टू लूप्स, है ना, KVL to loops and then equation और value of ISC, ISC suffix में, एससी सफिक्स में है, that is called as current through short circuited. Voltage measure करने के लिए मुझे वोल्ट मीटर घुसाड़ना पड़ता है और वो वोल्ट मीटर की जगह बनाने के लिए मुझे ओपन सर्किट करना पड़ता है, वो थेवेनियंस की कहानी है। नॉर्टन में क्या होता है, करंट पास करना पड़ता है, अगर मैं ओपन कर दूं तो करंट फ्लो ही नहीं होगा ना यार, और आईएससी मिलेगा कैसे, दैट्स द रीजन वहां पे शॉर्ट सर्किटेड किया जाता है। वापस से वही कहानी है, आरटीएच तो जैसे वैसे निकालते हैं, सीओवीएस वाला फंडा है, वहां से निकलेगा आरटीएच, जिसको हम लोग और एक नाम से जानते हैं आरएन, क्या बोलते हैं आरएन, ठीक है। एंड फाइनल फॉर्मूला क्या बनता है फिर इसका, फाइनल फॉर्मूला क्या बनता है, देखो यही फॉर्मूला है, हाँ, यही फॉर्मूला है। वी का मतलब क्या होता है, आईआर होता है, वी का मतलब आईआर, ओके ओके। तो इस वीटीएच के जगह पे मैं I S C into R N, denominator में सेम रहेगा, आरटीएच के जगह पे R N plus R L, ये होता है फॉर्मूला। रट्टा मत मारो, कॉन्सेप्ट को समझ लो यार, कॉन्सेप्ट को समझ लो। वी मतलब क्या होता है, I R, इसलिए न्यूमरेटर में आया I S C into R N upon R N plus R L, ठीक है। भाई साहब ये जो मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थियरम है ना, आ, ये, ये थेवेनिन का सगा नहीं जुड़वा भाई है, एकदम जुड़वा, दिख तो सेम दिखता है, सिर्फ एक गिना चुना एक मिनट का डिफरेंस होता है ना दोनों के बीच में, वही सीन है यार। एक मिनट मतलब एक स्टेप का डिफरेंस है सिर्फ। यहाँ पे लोड रेजिस्टेंस होता था, यहाँ पे वेरिएबल रेजिस्टर होता है, वेरिएबल रेजिस्टर, वेरिएबल रेजिस्टर। अब वेरिएबल रेजिस्टर क्या होता है, इसको इस प्रकार से दिखाया जाएगा आपको, इस प्रकार से, उसको करने का, उसको करने का ओपन सर्किटेड, ओपन सर्किटेड, ठीक है, ओपन सर्किटेड, और बाकी सारी कहानी as it is. And final formula रहेगा P max is equal to, P max is equal to V T H square upon four R T H. ये फॉर्मूला होगा हमारा पावर का, ये फॉर्मूला होगा हमारा पावर का, that is maximum power delivered to the load, इसको बोलते हैं मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थियरम। इसका थियरी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, state and prove maximum power transfer theorem. पूरा का पूरा थियरी का आंसर हमने हमारी FADU ENGINEER ऐप के अंदर डाल के रखा है, ज़रूर जाके वहाँ पे देखिए, 9 बजे से रात को 12 बजे तक सिर्फ 99 रुपीज़। ओके जी, तो ये चारों चीज़ें हमने कर दी यार, एक ही पेज में चार डीसी वाली चारों थियरम। अब बचता है हमारा सिर्फ नोडल की कहानी। ओ कर लो कर लो, नोडल की कहानी इधर ही कर लेते हैं। नोडल वाला फंडा, नोडल में क्या क्या करना पड़ता है, कुछ नहीं है, बहुत बेसिक है। पहली बात तो केसीएल अप्लाई करना है। केसीएल, केसीएल भैया क्या बोलता है कि I is equal to V upon R, I is equal to V upon R, इसको क्या बोलते हैं, V A minus V B upon उसके बीच में दो वोल्टेजेस के बीच में जो रेजिस्टर रहेगा वो डिनोमिनेटर में आएगा। That's it, that's it, ठीक है। दोनों वोल्टेजेस के बीच में हमेशा साइन प्लस माइनस का रहेगा। क्यों? क्योंकि वोल्टेज मतलब क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस, तो हम डिफरेंस कैलकुलेट करते हैं ना यार, है ना। दैट्स द रीजन हमेशा बीच में साइन माइनस की होनी चाहिए। करंट के रिलेटेड बात बताता हूं, कोई करंट अगर उस नोड की तरफ आ रहा है तो उसको पॉजिटिव लेने का, उसको छोड़ के जा रहा है तो नेगेटिव लेने का, समझ रहे हो। If it is coming towards the node take it as a positive, going away from the node take it as a negative. That's the part of KCL and that is the part of your nodal analysis. Nodal हो, नॉर्टन हो, थेवेनिन हो, मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थियरम हो, आपकी क्वेश्चन में क्लियरली मेंशन किया जाएगा कि भाई साहब करना क्या है, है ना। कुछ भी मेंशन नहीं किया है, सीधा उठाओ और मेश लगा दो, सीधा उठाओ और मेश लगा दो, फटाफट आंसर्स आ जाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट, मैं चाहता हूं इसका स्क्रीनशॉट ले लो यार। कल आप ट्रैवलिंग में हो गए, ट्रेन से जा रहे हो, है ना, बस से जा रहे हो, गाड़ी से जा रहे हो, तो है ना 2 मिनट में पूरा चार्ट सामने आ जाएगा। चलो फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो यो यो के साथ। एब्सोल्युटली लिया होगा, बिल्कुल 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 लिया होगा, ऐसी आशा करते हैं। चलिए चलिए चलिए, ओके, तो चेक करते हैं हमारा नेक्स्ट गारंटेड टॉपिक क्या है। नेक्स्ट गारंटेड टॉपिक आ रहा है मेरा, नोडल हो गया, मेश हो गया। चलिए, बहुत ज्यादा important that is two watt meter method की कहानी। ओ हो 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 हो, टू वाट मीटर मेथड की कहानी। भाई साहब ये जिसको आया उसने मचाया, क्योंकि कंफर्म क्वेश्चन है, थियरी भी और न्यूमेरिकल भी। चलो टू वाट मीटर मेथड फटाक से बता देता हूँ क्या मेथड है। फॉर्मूला तीन ही है, ज्यादा कुछ नहीं है। Two watt meter method, watt meter method है ना, टू वाट मीटर मेथड। चेक करते क्या सीन है, फटाफट फटाफट फटाफट, घड़ी लगा के 2 मिनट, घड़ी लगा के 2 मिनट। टू वाट मीटर मेथड, दो वाट मीटर है मतलब डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू मुझे कैलकुलेट करना पड़ेगा। डब्ल्यू वन का फॉर्मूला होता है W one is equal to V L I L cos of thirty minus five होगा, and W two is nothing but V L I L cos of thirty plus five होगा, थर्टी प्लस फाइव होगा। तो इन दोनों में से आप फॉर्मूले को अप्लाई करना है, अपने को चेक करना है कि भाई साहब कौन सा फॉर्मूला यहाँ पे मुझे लगेगा, ठीक है। उसके साथ साथ ओके, पेपर पैटर्न भी बताने वाला हूँ, जाते जाते आपको पेपर पैटर्न भी दिखाने वाला हूँ, थोड़ा सा इंतजार, बाकी सब प्यारी प्यार। देखो डब्ल्यू वन मिला, डब्ल्यू टू मिला, सीन क्या है बड़ी ध्यान से सुनना, सीन क्या है बड़ी ध्यान से सुनना। मेरा टैन थीटा का फॉर्मूला होना चाहिए, टैन फाई, टैन फाई का फॉर्मूला क्या है, tan phi is nothing but minus of root three bracket के अंदर W one minus W two upon W one plus W two, ये टैन फाई का फॉर्मूला है। अब इस टैन फाई के फॉर्मूले से ही मुझे फाई मिलता है, phi that is tan inverse वाला फंडा, टैन इनवर्स ब्रैकेट के अंदर माइनस ऑफ रूट थ्री, फिर यहाँ पे मिलेगा W one minus W two upon W one plus W two. Perfect जा रहा है, परफेक्ट जा रहा है, है ना। तो ये मुझे फाई मिला। सर फाई क्यों निकाल रहे हो? क्योंकि मुझे पावर फैक्टर लगता है ना यार। पावर फैक्टर मतलब क्या होता है? कॉस फाई होता है। तो इस प्रकार से आप इसको पावर फैक्टर को कैलकुलेट कर सकते हो। चेक कर लो, चेक कर लो। Anybody having any doubt? Usually हमें ज़्यादातर यही फॉर्मूला यूज करना पड़ता है यार, यही फॉर्मूला यूज करना पड़ता है। चेक करने का कौन सा है, कौन सा है, लैगिंग है, लीडिंग है, वो सब चेक करने का, वो सब चेक करने का, ठीक है। आप इसको प्लस लेना बनता है, प्लस लेना बनता है, यूजुअली हम प्लस ही लेते हैं, है ना। कुछ ही कुछ ही यहाँ पे आ, मतलब फैक्टर्स होते हैं जहाँ पे अपन नेगेटिव लेना बनता है। काफ़ी सारी कमेंट्स आ रही है यहाँ पे, ठीक है, परफेक्ट है, ठीक है, परफेक्ट है, ठीक है। तो W one minus W two leading power factor के लिए हम इसको नेगेटिव लेते हैं, लैगिंग के लिए माइनस, माइनस नहीं लेते, प्लस लेते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से ये पावर फैक्टर और इसके टू वाट मीटर वाले सवाल आ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पेड कोर्स के अंदर एक सवाल का सोल्यूशन, प्रॉपर सोल्यूशन थोड़ी देर में पोस्ट करने वाला हूँ। पेड वाले जो बच्चे, थोड़ा चिंता मत करिए, आपकी ग्रुप में, अपनी ऐप के अंदर, अपनी कोर्स के अंदर आपको मिल रहा होगा सेशन खत्म होने के बाद, ठीक है जी। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, टू वाट मीटर मेथड छोड़ना नहीं है किसी भी हाल में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट गारंटेड टॉपिक कितना बताया, कितना बताया, देखो देखो देखो, पांच हो गया, पांच, फटाफट। नेक्स्ट जो है working principle of DC motors, working principle of DC motors. आ चलो चलो चलो, एक बात आपको बताना चाहता हूँ, देखो working principle of DC motors, भैया जी इसको working principle of DC motors दिखा दो, डीसी मोटर्स, हाँ देखो ये इस प्रकार का हमने नोट्स दे के रखा है लोगों को। डीसी मोटर पूरा थियरी, पूरा थियरी हैंड रिटन नोट्स है यार, हैंड रिटन नोट्स है, आप चेक कर सकते हो, पूरा हैंड रिटन नोट्स है। डीसी मोटर का पूरा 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 सोल्यूशन है, पूरा सोल्यूशन है। बैक ईएमएफ क्या होता है, है ना, उसके साथ साथ EMF equation of DC motor क्या होता है, है ना, ये सब दिया हुआ है। यूज ऑफ कम्यूटेटर क्या होता है ये भी हमने दिया हुआ है, आप इसको बिल्कुल चेक कर सकते हो। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ये आंसर है, किसी भी हाल में आपको इसको करना है, गारंटेड क्वेश्चन है हमारे डीसी मोटर के ऊपर का, ठीक है। लिख लो, लिख लो, working principle of DC motor, answer अभी तक प्रिपेयर नहीं किया है तो अभी कर लो, अभी कर लो। हाँ, next, next, power drawn in three phase system, power का फॉर्मूला भी प्रूव करने आ सकता है, या वन थर्ड वाला जो फॉर्मूला है वो आपको यहाँ पे बन सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है power drawn in three phase system, power drawn in three phase system.
ठीक है, नॉर्टन वाला फंडा मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है, आरएलसी वाला फंडा है, आ, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई साहब। आरएलसी सर्किट का न्यूमेरिकल, आरएल बताया, आरसी बताया, जाते जाते आरएलसी बता देता हूं। चलिए आरएलसी वाला फंडा, आरएलसी वाला फंडा, घड़ी लगा के कितना मिनट, दो मिनट, सिर्फ दो मिनट। आरएलसी का फंडा, आरएलसी सर्किट क्या होने वाला है हमारा आरएलसी सर्किट। देखो डायग्राम किस प्रकार की होती है, इंपिडेंस कैसे निकालते हैं सब बताता हूँ। ये मेरा आर, ये मेरा एल है ना, मतलब इंडक्टर, और ये मेरा सी, समझ रहे हो, ठीक है। तो इसके अक्रॉस का, पूरे सर्किट के अक्रॉस का एक वोल्टेज रहेगा, है ना, वीएल, जिसको हम लोग बोलते हैं लाइन वोल्टेज वीएल। उसके साथ साथ आपको फ्रीक्वेंसी भी दी जाएगी, ठीक है। ये रहेगा मेरा आर, यहाँ पे रहेगा एक्सएल, यहाँ पे रहेगा एक्ससी। कहानी खत्म। इसको बोलते हैं आरएलसी, इसको बोलते हैं आरएलसी की कहानी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ये पीडीएफ कहाँ पे है? ये पीडीएफ हमारे FADU ENGINEER ऐप के ऊपर है, क्योंकि बहुत सारी व्हाट्सएप ग्रुप है, तो कहाँ कहाँ पे सेंड करें तो इससे बेहतर है आप अपना FADU ENGINEER का ऐप डाउनलोड करिए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, ऐप डाउनलोड कर लोगे तो मचाओगे, ठीक है। और इसका पूरा सोल्यूशन चाहिए तो ज़रूर 9 से 12 के बीच में अपना क्रैश कोर्स है, सिर्फ ninety nine rupees, only ninety nine rupees में मिल रहा है, सारे वीडियो, सारी क्वेश्चन बैंक, सब कुछ, तो ज़रूर उसका फायदा उठाना, 9 से 12 याद रखना, ठीक है। चलिए आरएलसी इंपिडेंस कैसे होता है? हाँ वो तो वही होता है, V upon I, V upon I, इसमें कोई दोहराई नहीं है, टोटल इंपिडेंस इसी प्रकार से निकाला जाता है, ठीक है। इन सबके अक्रॉस का अलग-अलग वोल्टेज हो सकता है, इन सबके अक्रॉस का अलग-अलग वोल्टेज हो सकता है, कोई टेंशन नहीं है, अलग-अलग वोल्टेज रहेगा, या फिर आर और एल का एक कंबाइंड वोल्टेज हो सकता है, ठीक है। तो Z का फॉर्मूला वही रहने वाला है, करंट तो एक ही अकेला दौड़ेगा because all are connected in series. मैं थोड़ा फास्ट जा रहा हूँ क्योंकि हमारे पास समय नहीं है, आप इसको स्लो मोशन में कर लेना चाहिए तो बाद में, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट एक्सएल कैसे निकालते हैं? हाँ वो तो सभी को पता है, two pi F L. XC कैसे निकालते हैं? One upon two pi F C. Formula जबान पे होना चाहिए तब जाके मचा पाओगे। जेड को कैसे लिखते हो? जेड जेड जेड। चलिए चलिए चलिए, 99 का वैलिडिटी कब तक होगा? 6 महीने होगा, 6 महीने, है ना, 6 मंथ्स। Are plus के टी लगने का भी बंदोबस्त कर रहा हूं मैं, टेंशन मत लो, लेकिन लगेगा नहीं। ये 10 क्वेश्चन में से ही बहुत कुछ आएगा आपको। ये 10 टॉपिक भी आप आज रात तक प्रिपेयर कर लेते हो ना, गारंटेड 50 मार्क लेके आओगे, गारंटेड, हाँ गारंटेड वाला है, गारंटेड। कल रात को वापस मिलूंगा मैं, ये पूरा टॉपिक सामने रखूंगा, पेपर सामने रखूंगा, कंपेयर करके टॉप। अपने थंबनेल का नाम क्या होगा? मचा दिया। आज ही बता दे रहा हूं, मचा दिया मेरे थंबनेल का नाम होने वाला है। ओहो, minus of J X C, check करो, Z is equal to R plus J X L minus of J X C. तो इस प्रकार से मुझे एक्सएल भी कैलकुलेट करने आता है, एक्सी भी कैलकुलेट करने आता है। जो भी इसका आंसर होगा, है ना, जो भी इसका आंसर होगा, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, आर प्लस जे ब्रैकेट के अंदर एक्सएल माइनस एक्सी।
इसका आप मॉड भी निकाल सकते हो, under root of R square plus XL minus XC the whole square, ये भी फॉर्मूला बनता है, ठीक है। इसको आप पोलार में भी कन्वर्ट कर सकते हो, Z at an angle of phi, phi की जरूरत कहाँ पे होती है, फेज एंगल, मतलब कॉस फाई के लिए, पावर फैक्टर के लिए फाई जरूरी होता है। तो इतने सारे फॉर्मूले हैं, मुझे बताइए कोई नया बताया? कोई भी नहीं। आर एल होने दो, आर सी होने दो, आर एल सी होने दो, डरने का नहीं, डरने का बिल्कुल भी नहीं। सर ये तो सीरीज के लिए बताया, पैरेलल आ गया तो क्या करूं, चलो वो भी बता देता हूँ। ये मेरा रेजिस्टर है, ये मेरा इंडक्टर है, है ना, ये मेरा चोक कॉइल हो गया मतलब, ठीक है। इसके पैरेलल में मैंने कैपेसिटर जोड़ दिया, है ना, कैपेसिटर जोड़ दिया, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब ये ऐसा आ गया, ये मेरा आर है, ये मेरा एक्सएल है, ये मेरा एक्ससी है। मुझे बता दो जनाब, मुझे बता दो, इसका हम इंपिडेंस निकाल रहे होंगे, है ना, इस वाले का, तो इसका Z1 रहेगा, इसका इंपिडेंस हम निकाल रहे होंगे Z2। तो Z1 कैसे निकालेंगे, R plus J XL से निकालेंगे, बरोबर। Z2 कैसे निकालेंगे, Z2 कोई रेजिस्टर है कैपेसिटर के साथ? नहीं है, तो उसको directly minus of J XC करने का, माइनस ऑफ जे एक्सी करने का। जाइएगा नहीं, पेपर पैटर्न और कैलकुलेशन के लिए क्या-क्या दिमाग में रखना है वो इंपॉर्टेंट टिप्स आपको जाते जाते देने वाला हूँ। हार्डली पांच मिनट बचे, फटाफट कवर करेंगे। Z1 Z2 मिल गया, अब क्या करने का, ये पैरेलल में है ना यार, तो टोटल इंपिडेंस कैसे निकालोगे? पैरेलल के लिए कहानी क्या होती है, ऊपर मल्टीप्लीकेशन नीचे addition, come on, Z1 into Z two करने का upon Z one plus Z two करने का, समझ रहे हो सर? ये तो मतलब कार्टेशियन फॉर्म में है, तो ये मल्टीप्लाई कैसे हो पाएंगे, है ना, डिवाइड कैसे हो पाएंगे, ये तो ऐड और सब्ट्रैक्ट ही हो पाएंगे। देखो मल्टीप्लीकेशन एंड डिवीजन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका, मतलब सबके पास सोल्यूशन होना चाहिए। Multiplication, multiplication and division, division सिर्फ पोलार में होता है, पोलार में होता है, ठीक है, होता है, ये याद रखना है, होता है, है ना। एडिशन सब्ट्रैक्शन किसमें होता है, addition and subtraction, subtraction rectangular में होता है, रेक्टेंगुलर में होता है। मैं थोड़ा शॉर्ट में लिख रहा हूं, समझ जाइए, मैं थोड़ा शॉर्ट में लिख रहा हूं, ओके। मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन किसमें होगा, बिल्कुल पोलार में होगा। पोलार में होगा तो Z1 and Z2 क्या होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, phi one and phi two add होगा। एंगल कभी मल्टीप्लाई नहीं होता है, एंगल हमेशा ऐड होता है। कोई गाउटी है जो बोल रहा है थर्टी इंटू थर्टी होता है, नहीं, थर्टी प्लस थर्टी होता है ना, नाइन हंड्रेड ऐसा कोई एंगल नहीं है, thirty plus thirty sixty degree होता है यार, ठीक है। एडिशन सब्ट्रैक्शन वाली जो कहानी है वो एब्सोल्युटली हमारी रेक्टेंगुलर में ही होगी। रियल वाला रियल वाले के साथ ऐड होगा, इमेजिनरी वाला मतलब जे वाले जो टर्म्स है वो इमेजिनरी वाले टर्म्स कहलाते हैं, वो एक साथ ऐड हो जाएंगे, ठीक है। So that is what the scenario जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है series R L and series R C के अंदर।
बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको किसी भी हाल में छोड़ना नहीं है। And the last but not the least वाला टॉपिक जो गारंटेड में आ चुका है V R M S and V average की कहानी वेवफॉर्म वाले सवाल। भाई साहब, अगर V average and V R M S पूछा जाता है, पाँच से छह मार्क के लिए कंफर्म क्वेश्चन है। वेवफॉर्म आपको प्रोवाइड की जाएगी, फंक्शन आपको फाइंड आउट करना है। फटाफट से बता देता हूं कैसे इसको सॉल्व करना होता है, है ना, कैसे इसको सॉल्व करना होता है। V average and V R M S, V average and V R M S, ठीक है। दो तीन प्रकार की वेवफॉर्म आती है, फटाफट से उनको ड्रॉ कर लेता हूं। पहली वेवफॉर्म होगी हमारी sine waveform, sine waveform किधर से ना किधर से वो क्लिप की जाएगी या डायरेक्टली साइन दी जाएगी, है ना, या फिर ऐसे भी दिया जाता है कभी कभार, like this, like this, like this, है ना, या फिर कभी कभार ऐसे भी दिया जाता है इस प्रकार से, इस प्रकार से, ठीक है। दूसरा तरीका होता है हमारा ट्रायंगुलर वेवफॉर्म, है ना, सॉटूथ जिसको बोलते हैं, इस प्रकार से, है ना, इस प्रकार से। तीसरा होता है हमारा square waveform, square waveform ये बड़ा प्यारा और मजेदार सा होता है स्क्वायर वेवफॉर्म, ठीक है, इस प्रकार से, ठीक है। तो इतने वेवफॉर्म्स होते हैं जो आपको पॉसिबल बनते हैं, जो यहाँ पे आ सकते हैं, ठीक है। वी एवरेज का बेसिक फॉर्मूला यहाँ पे बता देता हूँ, वी एवरेज है ना, वी एवरेज क्या नहीं anybody please help me out, पता है सबको, V average, V average, come on everybody, okay, one upon, one upon final minus initial, final minus initial. Sir ये क्या लिख रहे हो, फाइनल मतलब क्या है, देखो यहाँ पे जीरो टू टू पाई है ना, सपोज जीरो टू टू पाई, तो टू पाई माइनस जीरो करेंगे तो that is one upon two pi आने वाला है। इंटीग्रेशन की यहाँ पे लिमिट्स होगी, वापस से इनिशियल यहाँ पे, इनिशियल यहाँ पे, फाइनल यहाँ पे, इनिशियल यहाँ पे, फाइनल यहाँ पे, और यहाँ पे रहेगा v of theta d theta, ठीक है, v of theta d theta. यहाँ पे वोल्टेज भी निकालने को बोल सकते हैं, करंट भी निकालने को बोल सकते हैं, पूरा कहानी सेम है। वोल्टेज के लिए v of theta होता है, करंट के लिए आई ऑफ टी होता है, विथ रिस्पेक्ट टू टाइम होता है, ठीक है। तो that is the only change. V R M S के लिए सेम कहानी है, कोई दोहराई नहीं है, अंडर रूट में लेने का सब कुछ, ये जैसे वैसे फाइनल माइनस इनिशियल यहाँ पे, ठीक है, इंटीग्रेशन यहाँ पे इनिशियल, यहाँ पे फाइनल, यहाँ पे v square theta d theta. तो इस प्रकार से इसको कैलकुलेट किया जाता है, that is V R M S. तो V average and V R M S वाली ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाली कहानी जो आपको किसी भी हाल में कर लेनी है, ओके। ये वाले जो ऐसे वेवफॉर्म वाले होते हैं सॉटूथ, इसके लिए स्लोप निकालने का, स्लोप, स्लोप निकालने का लाइन का कैसे, y two minus y one है ना, स्लोप कैसे निकालने का, इस प्रकार से आप ये सारे वेवफॉर्म्स को सॉल्व कर सकते हो, upon x two minus x one. ये वाला भी वैसे ही सॉल्व होता है, है ना। वाई टू मतलब क्या है, इधर वाला चेक करने का, तो इधर आपको वाई टू मिलेगा, इधर आपको वाई वन मिलेगा, इधर ही आपको एक्स वन भी मिलेगा, इधर ही आपको एक्स टू मिलेगा। तो ये वैल्यूज, ये कोऑर्डिनेट सब्सटीट्यूट करने का, स्लोप आएगा, उसका इक्वेशन लिख के कहानी को खत्म करने का। तो ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है V R M S and V average वाला।
तो these are the ten topics ठोक के बोल रहा हूँ, इस दस में से कम से कम छह से सात टॉपिक्स के ऊपर डैम श्योर क्वेश्चंस आपको कल की पेपर में दिखने वाले हैं। दुआओं में याद रखना सिर्फ़, दुआओं में याद रखना। ओके जी, और दूसरी बात है, दूसरी बात है कि भाई साहब जाते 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 हमारे सेमेस्टर टू के बैचेस, सेमेस्टर टू के बैचेस मैथ्स टू स्पेशली पाँच तारीख से शुरू होने जा रहा है, पाँच मार्च से। Live lectures plus recorded lectures अपने FADU ENGINEER ऐप के अंदर मिल रहे होंगे। कल जैसे ही आप पेपर दे के आते हो उसके बाद वो कोर्स हम लॉन्च कर देंगे। जिन जिनको भी वो लेना है, होली के शुभ अवसर पर वहां पे एक बेहतरीन ऑफर चलाई जाएगी, तो ज़रूर उस ऑफर का लाभ उठाइए। और इतनी कम दाम में वो कोर्स कोई नहीं देगा, इतना मेरा वादा है आपसे, कोई नहीं देगा, कितना भी कितना भी बड़ा बादशाह होने दो, नहीं दे सकता। Are you getting my point? तो इतनी कम दाम में पूरा सेमेस्टर का सिलेबस हम पढ़ा रहे होंगे मैथ्स टू का। प्रोग्रामिंग वाला भी शुरू करेंगे, ड्राइंग वाला भी शुरू करेंगे, पहले मैथ्स टू शुरू होगा क्योंकि पहले बाबा का ज्ञान शुरू होने वाला है। Okay, so this is what your guaranteed topic. इसकी पीडीएफ आपको अपने कोर्स के अंदर नाइनटी नाइन रुपीज में मिल रही होगी। ओके, BEE का पेपर पैटर्न आ रहा है। ओहो, I want yo yo, come on everybody, I want yo yo from everyone, I want yo yo from everyone. अगर आप पेपर पैटर्न को देखना चाहते हो, मुझे लाइक के साथ साथ योयो भी चाहिए। Come on, I want yo yo और I want like as well. मुझे लाइक भी चाहिए, मुझे योयो भी चाहिए। कम ऑन, फटाफट से सब लोग सब लोग सब लोग, कम ऑन, इतने बच्चे यार, फटाफट लाइक ठोक दीजिए, बिल्कुल ठोक दीजिए। चलिए शुरू करते हैं पेपर पैटर्न की कहानी। ओहो, पेपर पैटर्न की कहानी किसने डिजाइन किया हुआ है? ओ चलिए चलिए चलिए, पेपर पैटर्न थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ। क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी वाला है जनाब, ये कंपलसरी वाला है, इसको आपको कोई ऑप्शन नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, किसी भी हाल में आपको इसको सॉल्व ही करना है, ऐसा वाला ये क्वेश्चन है यार, है ना, कंपलसरी कंपलसरी है ना, कंपलसरी है, इसको आपको किसी भी हाल में सॉल्व करना ही करना है यार, है ना, करना ही करना है, ठीक है, कोई टेंशन नहीं है सर, कर देंगे। तो यहाँ पे छह क्वेश्चन रहेंगे, attempt any five out of, out of how, मतलब कितने में से, छह में से, छह में से पांच करना है, चार चार मार्क के हो सकते हैं, दो दो मार्क के भी कभी कभार पूछ सकते हैं। ये पैटर्न है ना थोड़ा वैरी हो सकता है, ये पैटर्न थोड़ा वैरी हो सकता है, ठीक है। चलिए कोई टेंशन नहीं है, क्वेश्चन नंबर वन हम कर लेंगे। क्या क्या आ सकता है क्वेश्चन नंबर वन में? देखो V R M S V average वाला जो मैंने अभी बताया वो आ सकता है। एक छोटा सा थियोरेटिकल क्वेश्चन आ सकता है डीसी में से कि यार थेवेनिन वाली बात एक्सप्लेन करो, या स्टार डेल्टा वाला एक आध सवाल आ सकता है, या फिर मेश एनालिसिस एकदम दो लूप वाला सवाल आ सकता है। ऐसे सिंपल सिंपल क्वेश्चंस यहाँ पे देखने मिलेंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते आगे, बढ़ते आगे। ये बीस में से किसी भी हाल में आपको पंद्रह लाना है। यहाँ पे आपने पंद्रह लेके आए ना, समझ लो आप पास हो गए।
आप पास हो गए, आपको कोई नहीं रोक सकता। ठीक है जी, बढ़ते आगे। Next one question number two A यहाँ पे ए बी सी रहेगा, यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है। सिक्स सिक्स एट वाली कहानी होगी six six eight six six eight वाली कहानी यहाँ पे होने वाली है। ओके तो ये आपको अटेम्प्ट करना है। यहाँ पे एट नंबर वाला जो क्वेश्चन है, यहाँ पे थेवेनिन हो सकता है, नॉर्टन हो सकता है, नोडल भी हो सकता है। ठीक है तो ये एट मार्क्स के लिए आपको पूछ सकते हैं। बाकी सिक्स सिक्स मार्क्स वाले एक स्टार डेल्टा वाला सवाल हो सकता है, एक अपना एसी वाला सवाल हो सकता है, तो इस प्रकार के सवाल इसमें पूछे जा सकते हैं। सिमिलरली क्वेश्चन नंबर थ्री ये होता है सिक्स सेवन सेवन वाला, सिक्स सेवन सेवन। यहाँ पे एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, डेरिवेशन वाला, टू एटमीटर वाला एक्सपेक्ट कर सकते हो इसके अंदर, और डेरिवेशन भी एक्सपेक्ट कर सकते हो सात मार्क के लिए। ठीक है, ये पैटर्न वैरी हो सकता है, सिक्स सिक्स एट आ सकता है या सिक्स सेवन सेवन आ सकता है। ठीक है, तीन में से तीनों अटेम्प्ट करना है आपको। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर जो होगा एट सिक्स फोर टू, मतलब ये एट सिक्स सिक्स ही है, बट सिक्स को मैंने स्प्लिट किया है फोर और टू के भाषा में, क्योंकि एक टू मार्क का जो सवाल है ना, जैसे मैंने कहा कि advantages of three phase motors है ना, एडवांटेजेस ऑफ कम्यूटेटर, कम्यूटेटर का यूज क्या है, है ना, डीसी मोटर का वर्किंग प्रिंसिपल, ऐसे कुछ थियोरेटिकल क्वेश्चन दो मार्क के लिए वहां पे पूछ सकते हैं। ओके, चलिए फटाफट से, फटाफट से एवरीबडी, एवरीबडी लाइक चाहिए मुझे, come on come on come on, फटाफट लाइक ठोक दीजिए यार, एब्सोल्युटली। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स भी वापस से वही है, एट फाइव सेवन या eight six six and next one seven seven six, ये पूरा पैटर्न बन सकता है। इसी फॉर्मेट में आपका पेपर आ रहा होगा। पांच क्वेश्चन बचते, क्वेश्चन नंबर वन को छोड़ा तो पांच बचते हैं, उन पांच में से, उन पांच में से आपको कोई भी तीन को अटेम्प्ट कर लेना है, कोई भी तीन को अटेम्प्ट कर लेना है। Are you getting my point? कोई भी तीन को अटेम्प्ट कर लेना है। Soham ji thank you so much, thank you so much for your super chat, and आप जरूर पास होंगे। जो दस टॉपिक दिए किसी भी हाल में आपको इसको कंप्लीट करना ही करना है, डैम श्योर पास हो जाओगे। कल इसी वक्त हम मिलेंगे, आपका पेपर को सामने रखेंगे और बाबा जी ने जो दिया हुआ है मचा दिया हेडिंग के साथ मिलेंगे। And all the very best Soham ji, मचाओगे आप डैम श्योर। ओके, सो ये क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स वापस से वैसे है, तो ये हमारा पैटर्न हो सकता है। ठीक है, BEE की थियरी क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी कल ग्रुप में पोस्ट कर दिए थे। ये कुछ थियरी क्वेश्चंस है, ये पूरी लिस्ट है, जिसको जान लेना है वो जान लीजिए। अगर नहीं है आपके पास तो फटाफट जाइए FADU ENGINEER ऐप के अंदर, ये आपको मिल रहा होगा। तो ये पूरी थियरी क्वेश्चन है, एक्सक्लूसिवली हमने खुद के हाथों से लिखे हुए ये क्वेश्चंस है, कहीं इधर उधर से ढापे हुए नहीं है, तो ये पूरा का पूरा अपना वाला है। एंड एब्सोल्युटली ये सीन क्या है, कल ही हमने इसको ग्रुप में पोस्ट कर दिया था, आज आपके सामने इसको रख रहे हैं। तो ये पूरा थ्री फेज वाला है, डीसी मशीन्स वाला है, ये सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ पे मिल रहे होंगे। ठीक है, एंड डीसी मोटर्स के ये पूरे थियरी के आंसर्स जो मैंने आपको बताए। So this was overall scenario जो हमने आपके साथ डिस्कस किया। ओके, फटाफट से लाइक ठोक दो, 9 बजे से 12 बजे तक अपना क्रैश कोर्स सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज अपने FADU ENGINEER ऐप के अंदर मिलते हैं जल्दी ही आल कल आपके पेपर के साथ। All the very best to all of you. PUNE UNIVERSITY वाले बच्चे थोड़ा सा इंतजार, आपके लिए भी बहुत कुछ चीजें आने वाली है। ओके जी, मिलते हैं, bye bye, take care and all the very best guys.